आज मैं आपके साथ बिल्कुल शादियों वाले लटपटे चटपटे मसालेदार आलू मटर की सब्ज़ी की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। बिना प्याज बिना लहसुन की ये सब्ज़ी गज़ब के स्वाद वाली होती है। इसके आगे कोफ्ते पनीर सब फीके पड़ जाते हैं। बिल्कुल Halwai Style में हम इसे बनाएंगे, इसका स्वाद आप भूल नहीं पाएंगे।
Hello friends, welcome back to my channel LifeWithRanjana। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक और देसी और बहुत ही पॉपुलर सब्ज़ी लटपटे आलू मटर, जो कि शादी बारातों में ज़रूर बनते ही बनते हैं, सबके फेवरेट होते हैं। बिल्कुल Halwai Style आज हम बनाने वाले हैं, इतने टेस्टी कि आप घर बैठे ही इन शादी बारातों की सब्जियों का मज़ा ले सकते हैं। चलिए मिलके बनाते हैं।
इसके लिए मैंने चार से पाँच बड़े चम्मच सरसों का तेल लिया है। तेल गर्म होकर नॉर्मल टेम्परेचर पे कर लिया है। चार मीडियम साइज़ के आलू चकोर और थोड़े बड़े टुकड़ों में कट किए हुए मैंने लिए हैं। इस रेसिपी में आप आलू इतने ही बड़े साइज़ में कट करें तभी ये Halwai Style aloo matar का बहुत अच्छा टेस्ट आता है। आलू को हम फ्राई करेंगे मीडियम टू हाई फ्लेम पर लगातार चलाते हुए। तीन से चार मिनट में आलू बढ़िया से क्रिस्पी हो जाते हैं। तो बहुत ज़्यादा कलर हमें आलू का चेंज नहीं करना है, बस इसे क्रिस्पी करना है कि कुरकुरे हो जाएं। तो लीजिए आलू हमारे बढ़िया से फ्राई हो गए हैं। हम निकाल लेते हैं इसे एक प्लेट में। आप देखेंगे कढ़ाई में काफ़ी ऑयल बचा हुआ है, तो इतने ही ऑयल में हम पूरी Halwai Style सब्ज़ी बनाएंगे, स्वाद वही आएगा। वैसे Halwai Style सब्जियों में ज़्यादा ऑयल पड़ता है, लेकिन मैं इतने ही ऑयल में आज आपको बना के दिखा रही हूँ और स्वाद गज़ब का आएगा। दो तेज़पत्ता, एक दालचीनी ऐड की है मैंने इसमें, एक चम्मच जीरा और आधा चम्मच हींग। और अब हम इसमें ऐड करेंगे अदरक के जूलियंस। तो थोड़े से मैं अभी ऐड कर रही हूँ, थोड़े से हम रख देते हैं। हरी मिर्ची ऐड की है लंबे टुकड़ों में कट की हुई, इसे हम बीच-बीच में ऐड करेंगे और इसका बहुत अच्छा फ्लेवर आता है इस सब्ज़ी में। चार टमाटर लिए हैं मीडियम साइज़ के, बारीक टुकड़ों में कट किए हुए। इसका आप रेशो याद रखिएगा, चार आलू तो चार टमाटर हमें लेने हैं। नमक ऐड कर लेते हैं स्वाद के हिसाब से, ताकि टमाटर हमारे जल्दी से कुक हो जाएं। तो लीजिए मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए टमाटर मैंने बढ़िया से कुक कर लिए हैं। देखिए अच्छे से गल गए हैं। तो अब हम इसमें बिल्कुल बेसिक मसाले ऐड करेंगे। तो एक चम्मच मैं इसमें हल्दी पाउडर ऐड कर रही हूँ, एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, एक चम्मच ही धनिया पाउडर। मसाले हम हमेशा फ्लेम को लो करके ही ऐड करेंगे। मसाले भुन चुके हैं तो मैं इसमें एक बड़ा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्ची ऐड कर रही हूँ। बिल्कुल भी तीखी नहीं होती है, बस कलर के लिए ऐड की है। मिर्ची आप अपने हिसाब से हमेशा कम ज़्यादा कर सकते हैं। और अब जो हमने आलू फ्राई करके रखे थे वो हम इसमें ऐड कर लेते हैं। आलू ऐड करने के बाद हम इसे एक मिनट तक मीडियम फ्लेम पर भूनेंगे ताकि आलू और मसाला बढ़िया से कोट हो जाए, अंदर तक चला जाए आलू में मसाला।
और अब मैं इसमें एक कप के करीब ताज़े हरे मटर ऐड कर रही हूँ। मटर ऐड करने के बाद वापस हम इसे एक से डेढ़ मिनट तक भूनेंगे। तो इस सब्ज़ी को जिस तरीके से मैं बता रही हूँ ना, हम भूनेंगे, ये भूनना ही इसका मेन जो टिप है, जिससे बिल्कुल Halwai Style सब्ज़ी बनके तैयार होती है। तो एक से डेढ़ मिनट हो गया है, बढ़िया से मसाला आलू और मटर पे कोट हो गया है, भुन गया है। तो अब मैं इसमें एक से डेढ़ कप के करीब पानी ऐड कर रही हूँ। मिक्स कर लेते हैं। पानी की मात्रा आप थोड़ी कम ज़्यादा कर सकते हैं, जितना आपको लटपटे आलू रखने हैं। तो अब हम इसे मीडियम टू लो फ्लेम करते हुए कवर कर देंगे लगभग तीन से चार मिनट के लिए। बीच बीच में चेक करेंगे ताकि सब्ज़ी हमारी जले ना। तो लगभग चार मिनट हो चुके हैं, चेक कर लेते हैं। आप देखिए कितनी ज़्यादा ये स्वादिष्ट लग रही है। आपने देखा ये देसी सब्जियां कितने सिंपल तरीके से बनती हैं, गज़ब की स्वादिष्ट होती हैं। चेक कर लेते हैं आलू हमारा कुक हुआ है कि नहीं। तो देखिए बढ़िया से आलू हमारा गल गया है। तो अब हम इसमें एक बड़ा चम्मच Kasuri methi ऐड कर रहे हैं हाथों से क्रश करते हुए। साथ में आधा चम्मच Garam masala, अदरक के जूलियंस ऐड कर लेते हैं और बारीक और लंबे टुकड़ों में कट की हुई हरी मिर्ची। तो शादियों वाले लटपटे आलू मटर तैयार हैं। हरे धनिए से हम इसे गार्निश करेंगे और गर्मा गर्म सर्व करेंगे। आप इसे दाल की कचौड़ियों के साथ, मसाला पूड़ी, सिंपल पूड़ी, पराठा, किसी भी चीज़ के साथ सर्व कर सकते हैं। बिल्कुल इजी तरीके से बनी हुई ये लटपटे आलू मटर की सब्ज़ी आपको कैसी लगी बताइएगा ज़रूर। Thank you.